I hope आप लोग जेईई मेंस टू दे चुके हो ट्वेंटी फोर वाला, और अभी आप लोग JEE Advanced के लिए तैयारी करना स्टार्ट कर चुके होंगे। हमें नेक्स्ट फोर्टी डेज़ की स्ट्रेटजी बनानी है कि क्या-क्या करना है। आ, देखिए, मैं बोलूँगा और मुझे पता है आप लोग मुझे सुनेंगे भी और समझेंगे भी। JEE Advanced मेंटल गेम होता है, ये लेबर के बारे में नहीं है, ये मेंटल स्ट्रेंथ के बारे में है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के बारे में है। मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है कि अगर वो जो गाइडलाइंस दी जाती है बाय द टीचर्स पे स्टिक करते हैं तो irrespective of their JEE Mains score they do very well in JEE Advance. JEE Mains qualifying nature का होता है, आप लोग को ये बातें पता है। अब मैं दो बच्चों को एड्रेस करता हूँ। एक बच्चा जो बॉर्डर लाइन पे है, बॉर्डर लाइन मतलब he and she, she are expecting कि भाई किसी तरह पेपर टू का रिजल्ट आ जाए और से दे वुड बी नोइंग कि वो नाइन्टी टू परसेंटाइल से अबव हैं कि नहीं। अ, देखिए, जो चीज़ें आपकी कंट्रोल पे नहीं है उसके बारे में मत सोचिए। आप पेपर दे चुके हैं, थिंग्स आर डन ऑलरेडी। आप JEE Advanced की प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए एंड, uh, आपको कोई घाटा इसलिए नहीं होगा क्योंकि वही प्रिपरेशन आपकी नाइदर आइदर में बहुत अच्छे से काम आ जाएगी। तो आप प्रिपरेशन जारी रखिए। एंड सेकंड कैटेगरी जो already they are way above ninety two percentile और just above ninety two percentile, they must focus on JEE Advance. As of now उनको सिर्फ ये सोचना चाहिए कि एडवांस में कैसे अच्छा करें। देखिए, जेईई मेंस और JEE Advanced are two parallel things जो अलग-अलग हैं, थोड़ा वो उनका इंटरसेक्शन पॉइंट नहीं आता है। जेईई मेंस में कई बार रोट लर्निंग बेस्ड चीज़ें आती हैं, एनसीईआरटी पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, फिजिक्स केमिस्ट्री मतलब फैक्चुअल क्वेश्चन भी आते हैं, तो कौन कितना डेटा कैरी कर सकता है कहीं ना कहीं इस बारे में भी होता है जेईई मेंस। लेकिन JEE Advanced बिल्कुल ही हट जाता है, स्पेशली फिजिक्स मैथ्स में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज़्यादा डिमांड की जाती है, केमिस्ट्री में भी तो, तो बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी डिमांड की जाती है और सिलेबस मैनेजेबल है, डूएबल है। किस तरीके से मैं आपको बताता हूँ। The more paper you will solve of JEE Advance, मैं आप लोग को तीन से चार स्ट्रेटजी समझाता हूँ कैसे आप लोग को करना है इन चालीस दिनों में। तो पहली स्ट्रेटजी होती है, जो बच्चे इंडियन किड्स में एक आदत है कि वो पी वाई क्यू सॉल्व करते हैं। अब पी वाई क्यू काम नहीं आते हैं इस मोमेंट पे, क्यों? आपने रोटेशन पकड़ा या कोई चैप्टर पकड़ा तो उसमें तीस चालीस साल के पेपर दिए होंगे। अब बच्चा उसको एग्जॉस्ट ही नहीं कर पाता, फिर वो अनफिनिश्ड बिजनेस ना हमेशा आपको एक एप्रीहेंशन या क्वेश्चन मार्क के साथ छोड़ देता है कि सर यार मेरे से नहीं हो पाएगा क्योंकि ये तो बहुत सारा है, मैंने तो सिर्फ एक चैप्टर किया है, इतने सारे चैप्टर बचे हैं, वो भी सिर्फ फिजिक्स का क्यों, केमिस्ट्री भी है, मैथ्स भी है। तो मैं बच्चों को सलाह देता हूँ आपको पी वाई क्यू नहीं करना चाहिए अभी, आपको पी वाई पी करना चाहिए, प्रीवियस ईयर पेपर्स टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट कीजिए। और ये JEE Advanced की ओरिजिनल साइट पे अवेलेबल रहते हैं, आप JEE Advanced original P D F लिखेंगे आ जाएंगे, ठीक है, पहला गूगल पे वही दिखाएगा।
आप वहाँ जाइए और वहाँ पे 2023 के पेपर से स्टार्ट कीजिए। आप बोलोगे सर हमने पेपर स्टार्ट किया, हमें समझ ही नहीं आ रहा। I agree, ऐसा होगा। इसमें जो समझदार बच्चे हैं वो सिर्फ ये करते हैं कि जैसे मान लीजिए उन्होंने एग्जाम्पल के लिए बताया 2023 का पेपर खोला और देखा कि पहले चार पाँच क्वेश्चनों में उन्होंने देखा कौन सी थ्योरी से आ रहा है। अब जैसे ही वो उस थ्योरी का बेसिक करेंगे उनको तुरंत स्ट्राइक करेगा कि JEE Advanced में ना वो बहुत सारे बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट को एक साथ देते हैं, जिसको मतलब नॉर्मल आप लोग की भाषा में कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट इंटीग्रेट करके आते हैं। जैसे अगर हम एक कॉन्सेप्ट को सी वन बोले तो it will be either C one C two C three और C one C two C three C four along with calculation. Calculation friendly बच्चे से ही एडवांस का पेपर निकलता है। If you are shy in running your pen, आप कभी भी JEE Advanced की रेस में थे ही नहीं, पिछले दो सालों से बोल रहा हूँ। अगर आपको पेन घिसना है और आप अभी भी स्टार्ट करेंगे तो वो आदत पड़ जाती है। बस I am saying about just calculation, basic calculation, not कि आपको बहुत ही ज़्यादा प्रो मैथ्स आती है वो वाली नहीं, सिंपल कैलकुलेशन की बात कर रहा हूँ जहाँ पे आप शाइन हो, आप खटखट पेन चलाओ। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। आपको मेरा सजेशन है जो बिल्कुल देखिए हर बच्चा अलग अलग कैटेगरी पे है, जिसको भाई फोड़म फाड़ मचाना है पेपर में, भाई कि भाई हम तो धुआँ धुआँ कर देंगे पेपर में, तो वो 2023 से 2011 के पेपर सीक्वेंस में लगा ले। जितना इंसाइट आपको ये पेपर देंगे उतनी इंसाइट आपको कोई नहीं दे सकता। हर चीज आपको समझ आएगी कि यार पैटर्न is there, her chapter में पैटर्न है, हर टॉपिक्स में पैटर्न है। और इंडियंस की एक आदत होती है वेनेवर जब वो पेपर बनाते हैं ना तो वो आउट ऑफ the box नहीं डालते हैं, आउट ऑफ the box एक दो क्वेश्चन आते हैं। एट्टी परसेंट कहीं ना कहीं पिछले तीन साल के पेपर से आइडिया वाइज कोरिलेट करता है। अब आपको करना क्या है, 2023 से 2011 तक के पेपर रात भर जाग जाग के, या जैसा आपका मन करे, रात जागना तो नहीं, मतलब जब आप लगा पाए, जो आपका कन्वीनियंट टाइम है उस पर आप लगा जाइए। ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने तय कर लिया कि भाई आईआईटी बॉम्बे या दिल्ली ही जाना है। अब मान लो, देखो मैं सारे बच्चों को बोलता हूँ कि नो your self. अगर आप एक सर्टेन लेवल पे है ना तो आप अपने आप को अगर सच बोलेंगे तो आपको रियलिटी पता चलेगी और आपको हेल्प मिल सकती है। तो अपने आप से झूठ मत बोलना। अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मामला आईआईटी दिल्ली बॉम्बे का नहीं है, बस अच्छी आईआईटी निकल जाए, कोई भी टॉप टू थ्री की ज़रूरत नहीं है अभी, तो आप यही चीज़ 2023 से लेके 2016 कर लीजिए और मेरे हिसाब से ये 40 दिनों में डुएबल है। आप इसको कीजिए ज़रूर। और स्पेशली तीन से चार पेपरों का आप सब्जेक्ट मैपिंग कर दीजिएगा कि देखो हाँ 2023 का पहला क्वेश्चन इस टॉपिक का है, दूसरा क्वेश्चन इस टॉपिक का है। उससे आप जब रिवीजन भी करोगे, जब थ्योरी भी पढ़ोगे तो you will be very certain कि हाँ यही क्वेश्चन आता है। आपने पोलराइजेशन देखा तो देखा पहली लाइन आ रही है भाई, आपने रोटेशनल देखा, ओहो रोटेशनल डायनेमिक्स ज़्यादा आ रहा है, हम्म, तीन चार क्वेश्चन भी समझ आ गए तो मामला फिट हो जाएगा। कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, हम्म, एंगुलर मोमेंटम तो आएगा ही। एग्जाम्पल करके बता रहा हूँ मैं। रेडियो एक्टिविटी का यार एक न्यूमेरिकल बनता ही बनता है, बाइंडिंग एनर्जी बनता है, मतलब आपका एक दिमाग कैच करेगा। फिर उसमें ना फायदा क्या रहता है, पैटर्न भी कैच कर लेते हो कि यार मॉडर्न फिजिक्स का ना मतलब मामला है कि ईजी क्वेश्चन आते हैं, और जो जनरल फिजिक्स है ना उसकी थ्योरी बहुत कम है, दिखती ज़्यादा है पर बहुत कम है। अगर वो पढ़ लें तो हमारा क्वेश्चन सर्टेन हो जाएगा। और मैं बच्चों से हमेशा बोलता हूँ कि with my hundred percent experience, JEE Advance में एक पैटर्न है जो बहुत ही कम लोग नोट करते हैं, और मैं आपसे साफ बता रहा हूँ that pattern is very simple, six six six, सत्रह अठारह क्वेश्चन आते हैं, हमेशा छः क्वेश्चन सुपर ईजी रहते हैं। मैं साफ बोल रहा हूँ, JEE Advanced के क्वेश्चन में सुपर ईजी आते हैं, आप चाहो तो सोल्यूशन देख लो। छः क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, बिल्कुल डायरेक्ट, आपको बस बेसिक सिलेबस पढ़ना है, छः क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे। बाकी छः क्वेश्चन थोड़े से दिमाग लगाने वाले, थोड़े कैलकुलेशन वाले होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं, बट ठीक है, आप बोलोगे हाँ भाई ठीक लेवल था, ये भी नहीं कि भाई नहीं कर सकते। बाकी जो छः क्वेश्चन बनते हैं, हाँ हम बोलते हैं हाँ भाई ये क्वेश्चन JEE Advanced के हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं। तो जो हाइप है पूरी वो छः क्वेश्चनों की है, पर पेपर पर टॉपिक, उन छः क्वेश्चंस की हाइप है। अब आप बोलोगे सर तो टू थर्ड ईजी आता है, हाँ भाई टू थर्ड आपका बहुत ही ईजिली मैनेजेबल आता है। तो बच्चा बोलेगा कि सर टू थर्ड से कहाँ सिलेक्शन होता है? ठीक है, JEE Advanced ना वो पेपर पैटर्न कैच करने के बारे में है कि आप नेगेटिव मार्किंग से बचो। वहाँ पे ना जो एक बचपन में गुल्लक में पैसे इकट्ठा करते थे, वहाँ से पॉजिटिव मार्क इकट्ठा करते हैं, जो आता है वही करना है, टुक्केबाजी नहीं करनी है, बस पॉजिटिव मार्क्स इकट्ठा करते रहो, पार्शियल मार्किंग समझ जाओ, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें करो, आपके मार्क्स आते हैं। तो टू थर्ड तो भाई बहुत ईजी है। और वो जो JEE Advanced जिसको बोल रहे हैं, कुछ तो करोगे उसका, ऐसा नहीं कि नहीं करोगे। अगर आप ओवरऑल मार्क्स में आप ये देखेंगे कि रैंक कितने मार्क्स में, पूरी की पूरी भीड़ जो है ना मार्क्स की, वो अस्सी से लेके एक सौ चालीस नंबर के बीच में बैठी हुई है, या सेवेंटी से लेकर वन फोर्टी नंबर के बीच में बैठी हुई है पूरी भीड़। और ये तो टू थर्ड मार्क्स भी नहीं है भाई, थ्री नाइन्टी समथिंग का पेपर हो रहा है, वन थर्टी तो वन थर्ड हुआ आपका। तो आप सोचिए जो मैं बोल रहा हूँ, एक बच्चा जो अपने आप को समझ जाएगा और पेपर एनालिसिस कर लेगा। अब आपने बोला कि सर एक पैटर्न तो आपने समझा दिया कि प्रीवियस ईयर पेपर लगाने, अब क्या करना है, what is the second pattern? Second pattern pattern is very very simple. आपको कोचिंग में जितने भी मॉक्स हो रहे हैं उसको बिल्कुल ही हार्ड कोर तरीके से ऑनेस्टली देना है। अगर आपने ये काम कर लिया तो you will rise through every paper. पहले दूसरे पेपर में आपके मार्क्स बहुत कम आएंगे, जितनी आपकी एक्सपेक्टेशन है उससे भी कम आएंगे, क्योंकि आप सीख रहे होते हो कि भाई पॉजिटिव मार्किंग में मार्क्स कैसे लेते हैं, पार्शियल मार्किंग का कैसे यूज़ करते हैं, किस तरीके से आप कौन से क्वेश्चन पकड़ने हैं, कौन से छोड़ने हैं। कुछ टीचर भी आपको सिखा देंगे भाई ये वाले ये वाले सेट ऑफ क्वेश्चन हैं, ये करने हैं, और ये पैटर्न होता है, टीचरों से बात करो आप, they will teach you कि भाई देखो, अगर जहाँ पे सिंगल चॉइस करेक्ट है वो करो, जहाँ मल्टीपल चॉइस करेक्ट है उसको बाद में करो। और ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो शायद आपको बाद में पेपर देने के बाद समझ आने लग जाएंगी। तो आप ट्रस्ट करके जिस भी जगह कोचिंग, जिस भी जगह आप हो वहाँ पे, और कुछ टेस्ट जरूर ऑफलाइन देना बेटा, ये ऑनलाइन की चीज़ें ना कुछ गड़बड़ होती हैं बहुत सारी चीज़ों में, तो आप ऑफलाइन टेस्ट दो और टीचरों से बात करो, वो आपको एक सर्टेन टारगेट या कुछ ना कुछ आपसे ऐसी बात करेंगे जो रेलिवेंट होगी आप लोग के लिए। तो आप सेकंड चीज़ वो कीजिए कि जितनी कोचिंग्स में आपके मॉक्स दिए जा रहे हैं और उनको आप दीजिए, पूरा दीजिए, ठीक है, अंत तक दीजिए। और आप देखोगे विथ एवरी मॉक आप हर बार कुछ हल्का सा मार्क्स या तो कॉन्सेप्चुअली आप ग्रो करते जाओगे। अब आते हैं कि तीसरे पैटर्न पे। देखिए, बच्चा अगर ये टारगेट लेगा कि हम हर टॉपिक का शीट्स लगाएंगे तो नहीं हो पाता है। आपको कोचिंग में टीचर से बात करनी पड़ेगी, वो आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन देंगे। कुछ इनिशियली जोश है तो आप कर लो, तीन चार चैप्टर में आप बोलो कि सर दे दो अच्छे खासे टॉपिक, जो हाई फ्रीक्वेंसी टॉपिक्स होते हैं उनके ज़्यादा क्वेश्चन लगा लो आप। जैसे आपको पैटर्न जैसे दिख रहा है कि भाई रोटेशन अच्छा आता है, मॉडर्न फिजिक्स अच्छा आता है, तो आप उसके कुछ क्वेश्चन ज़्यादा लगा लो, that is okay. But उसके बाद आप यह करो, हर टॉपिक वाइज टीचरों से आठ दस क्वेश्चन, आठ दस क्वेश्चन मांग लो, और वो सिलेबस के पैराडाइम में ही होना चाहिए, जो लेटेस्ट सिलेबस है, मतलब अभी तो लास्ट ईयर का सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, तो आप सिलेबस के पैराडाइम में ही मांग लो टीचरों से, और उतनी ही सिलेक्टेड क्वेश्चन करो। जो बच्चा हर टॉपिक की शीट्स लगाना चाहता है वो एग्जॉस्ट हो जाएगा, क्योंकि JEE Advanced के मॉक्स 2023 से 2011 तक के मॉक्स जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं, उनका एनालिसिस, उनकी स्ट्रेटजी मेकिंग में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। JEE Advanced is all about honesty. और मैं आपको लास्ट लाइन बोलता हूँ समराइज करते हुए कि तीन चीज़ें मैंने बोली हैं। प्रीवियस ईयर पेपर लगाने हैं, ठीक है, उसके बाद आप लोग को कोचिंग के मॉक्स देने हैं, और तीसरा जो पॉइंट है वो सिंपली इतना सा है कि आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन टीचरों से मांगने हैं जो आपको अवेलेबल करा देंगे वो, और वो भी सारे नहीं लगाने, कुछ कुछ टॉपिक्स के जो आपको लग रहा है कि हाँ यार ये थोड़ा सा मेरे लिए चैलेंजिंग आ रहा है, तो आपको थोड़ा ये करना है। अब मैं एक छोटी सी बात पे ख़त्म करता हूँ। मैंने कई बार ऐसे बच्चों को एडवांस में अच्छी रैंक लाते देखा है जिसकी, जिनकी मेयर 91 पॉइंट सम परसेंटाइल है, और ऐसे बच्चों को ना 99 परसेंटाइल वाले बच्चों को देखा है कि they are struggling to get into IIT, तो उनका नहीं हो रहा है, और 91 परसेंटाइल वाले अच्छा कर रहे हैं। हर एग्जाम डिफरेंट है, पास्ट में मत जियो, नेक्स्ट एग्जाम फोड़ने के लिए स्टार्ट करो। You start with scratch, with zero, with confidence for the next exam. अगर आप जीरो से स्टार्ट करते हो तो ही आप ऊपर जा सकते हो। अगर आपने मान के चला कि पीछे का सक्सेस या फेलियर आपके साथ बैगेज की तरह कैरी करोगे तो आपका नहीं होगा। आपको एडवांस के लिए फिर से स्टार्ट करनी पड़ेगी। और आप इतना ज़रूर समझना कि जो लड़ा है जज्बे से वो जीता है या हारा है, फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये सफ़र आपको जो सिखाएगा ना वो जीवन में कुछ और सिखा नहीं पाएगा। ये जो सफ़र है 40-50 दिन का एडवांस के लिए, वो आपको ऐसे ऐसे लाइफ लेसन देगा ना ना करना सिखा देगा। जब सारी सुख सुविधाएँ आपको अपनी तरफ बुला रही होंगी और आप बोलेंगे नहीं मेरे को पढ़ना है, वो जो ना करना सीख गया, जो अपने पे फोकस करना सीख गया, वो बच्चा लाइफ में हमेशा अच्छा करेगा। ये सब एग्जाम सिर्फ आपको एक, मतलब एक लाइफ की जो एक्चुअल एग्जाम्स होते हैं ना, उनके लिए एक बेसिक ड्रिल होती है और कुछ नहीं। ये उतना इफेक्ट नहीं होता है जितना बच्चा सीरियसली लेता है, लेकिन हाँ यहीं से हमें पता चलता है कौन रिस्पॉन्सिबल बनेगा, कौन फ्यूचर में अपने पढ़ाई को प्रायोरिटाइज करेगा, करियर को प्रायोरिटाइज करेगा। और लड़ो तो मुस्कुरा के लड़ो, और ऐसा लड़ो ना कि आपको टाइम मैनेजमेंट आ जाए। वो जीवन में आपको सबसे ऊपर लेके जाएगा अगर आप टाइम मैनेजमेंट सीख गए। ऑल द बेस्ट बच्चों, लगे रहो और छोड़ना नहीं आखिरी दिन तक। हम लगातार बात करते रहेंगे, बट इस नेक्स्ट फोर्टी डेज के लिए ईमानदारी से आपको इतना काम करना है। ऑल द बेस्ट बच्चों, स्टार्ट करते हैं।